हर मैदान फतेह हो जाता है, हर मैदान फतेह हो जाता है अगर मेहनत की सतह में कोई कमी ना हो, अगर मेहनत की सतह में कोई कमी ना हो। दोस्तों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Kuchaman online classes में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा वो रहेगा आमेर का कच्छावा वंश। आमेर के कच्छावा वंश से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, 45 क्वेश्चन, वो इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, जल्दी से बताइए दोस्तों। जयपुर नगर का परकोटा मास्को के क्रेमलिन नगर के समान है, किसने कहा था? तो दोस्तों ये कहा था बिशप हेबर ने। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो की ओर। अश्वमेध यज्ञ करने वाला अंतिम हिंदू शासक था, कौन सा था दोस्तों? मिर्जा राजा जय सिंह अंतिम हिंदू शासक था जिसने अश्वमेध यज्ञ किया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। अजमेर के किस शासक को इतिहासकारों ने चाणक्य की संज्ञा दी है? किस शासक को दी है दोस्तों? सवाई जय सिंह को। इतिहासकारों ने सवाई जय सिंह को चाणक्य की संज्ञा दी थी। दोस्तों क्वेश्चन 45 है, जल्दी जल्दी से मैं 45 क्वेश्चन आपको इस वीडियो में करवाऊंगा। एक बार वीडियो बहुत जरूर देखिए दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही जरूरी वीडियो है, एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी रहेगा आपके लिए। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार। ईश्वरी सिंह व माधो सिंह के मध्य राजमेल का युद्ध कब हुआ? तो दोस्तों सत्रह के मध्य अंदर हुआ था ईश्वरी सिंह व माधो सिंह के मध्य राजमेल का युद्ध। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जयपुर का शासक जिसने मराठाओं के डर से आत्महत्या कर ली थी, किसने की थी दोस्तों? ईश्वरी सिंह ने मराठों के डर से आत्महत्या कर ली थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह की ओर। बटवाड़ा का युद्ध किनके मध्य हुआ था? तो दोस्तों बटवाड़ा का जो युद्ध है वो जयपुर एंड कोटा के मध्य हुआ था। ऑप्शन ए सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सात की ओर। नाहरगढ़ में अपनी नौ पासवान के लिए एक जैसे नौ महल किसने बनवाए थे? तो दोस्तों मा सॉरी किसने बनवाए थे? माधो सिंह ने बनवाए थे। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ की ओर। जयपुर के किस शासक को सर्वाधिक मराठों के आक्रमण का सामना करना पड़ा था? तो दोस्तों प्रताप सिंह को सर्वाधिक मराठाओं के आक्रमण का सामना करना पड़ा था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। यदि मैं जीवित रहा तो जयपुर को धूल में मिला दूंगा, किसका कथन है? तो दोस्तों महादजी सिंधिया का कथन है। महादजी सिंधिया ने कहा था कि यदि मैं जीवित रहा तो जयपुर को धूल में मिला दूंगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
कौन सा शासक ब्रजनिधि नाम से काव्य रचना करता था? तो दोस्तों प्रताप सिंह। प्रताप सिंह ब्रजनिधि नाम से काव्य रचना करते थे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर की ओर। हवा महल का निर्माण कराया, किसने कराया था? प्रताप सिंह ने। हवा महल का निर्माण प्रताप सिंह ने करवाया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। जयपुर के शासक जिसने ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की, कौन सा शासक था? प्रताप सिंह, जगत सिंह, राम सिंह द्वितीय या जय सिंह तृतीय? तो दोस्तों जगत सिंह, ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि की थी जगत सिंह ने। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह। अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता संग्राम के समय जयपुर का शासक था, कौन था? राम सिंह द्वितीय। अठारह सौ सत्तावन का जो स्वतंत्रता संग्राम हुआ था उस समय जयपुर का शासक राम सिंह द्वितीय था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। जयपुर में जयपुर में अल्बर्ट हॉल का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों राम सिंह द्वितीय ने कराया था जयपुर में अल्बर्ट हॉल का निर्माण। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। जयपुर का अंतिम शासक थे, तो दोस्तों जयपुर जयपुर के अंतिम शासक थे मानसिंह द्वितीय। याद रखना है, मानसिंह द्वितीय जयपुर के अंतिम शासक थे। चलते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन की ओर। सही कथन बताइए। चार कथन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा कथन, कौन कौन से कथन है वो सही है। आमेर शिलालेखों में कच्छवाओं को रघुवंश तिलक कहा गया है। राजस्थान में कच्छवा वंश की नींव तेजकरण ने रखी। सर्वप्रथम दौसा के आसपास अधिकार किया, यानी कच्छवाओं ने सर्वप्रथम दौसा के आसपास अधिकार किया था। कच्छावा मूल रूप से ग्वालियर के थे। तो दोस्तों यहाँ पे सभी के सभी कथन है वो क्या है, सही कथन है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। कच्छावा वंश की कुलदेवी है जमुआई माता, ज्वाला माता, शीला देवी या शीतला माता। तो दोस्तों जमुआई माता है कच्छावा वंश की कुलदेवी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मुगलों से सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध स्थापित करने वाला आमेर का शासक था भगवान दास, भारमल, मानसिंह या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों भारमल ने मुगलों से सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अकबर ने आमेर के किस शासक को पहली बार पांच हजार की मनसबदारी दी थी? तो किस शासक को दी थी दोस्तों? भगवत दास को। भगवंत दास को पांच हजार की मनसबदारी अकबर ने सर्व सबसे पहले दी थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस की ओर। जहांगीर ने किसे सुल्तान निसा के नाम से पुकारा था? तो दोस्तों मानबाई को जहांगीर ने सुल्तान निसा के नाम से पुकारा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस मुगल बेगम ने अपने पुत्र खुसरो की हत्या करवा दी?
जिसे वह इतिहास में पुत्र हंता माता यानी पहली पुत्र हंता माता के नाम से जानी जाती है। तो दोस्तों ये भी थी मानबाई। मानबाई है जिसको पहली इतिहास में पहली पुत्र हंता माता के नाम से जाना जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मान सिंह को फर्जंद या दत्तक पुत्र की उपाधि व सात हज़ार की मनसबदारी किसने दी थी? तो दोस्तों अकबर ने दी थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। मान सिंह की मृत्यु हुई बिहार, दक्षिण भारत, बंगाल या लाहौर? तो दोस्तों बिहार के अंदर मान सिंह, सॉरी सॉरी दोस्तों, बंगाल के अंदर मान सिंह की मृत्यु हुई थी। क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर ऑप्शन सी रहेगा, मानसिंह की मृत्यु बंगाल में हुई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। मानसिंह ने राधा गोविंद मंदिर बनवाया, कहां पर बनाया था? वृंदावन में। मानसिंह ने राधा गोविंद मंदिर वृंदावन में बनवाया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। ब्लू पोट्री को लाहौर से राजस्थान लाया मानसिंह, सवाई जय सिंह, मिर्जा राजा जय सिंह, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ब्लू पोट्री को लाहौर से राजस्थान मानसिंह लेकर आया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। पुरंदर की संधि कब व किन के मध्य हुई थी? तो दोस्तों पुरंदर की जो संधि है वो मिर्जा राजा जय सिंह व शिवाजी के मध्य हुई थी 11 जून सोलह के। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। किस लेखक ने पुरंदर की संधि का आंखों देखा वर्णन किया था? तो दोस्तों मनुची ने मनुची ने जो पुरंदर की संधि थी उसका आंखों देखा वर्णन किया था। चलते हैं अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन की ओर। किस शासक ने सर्वाधिक सात मुगल बादशाहों की सेवा की थी? तो दोस्तों सवाई जयसिंह ने सर्वाधिक सात मुगल बादशाहों की सेवा की थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर उनतीस की ओर। जयसिंह को मिर्जा की उपाधि दी, किसने दी थी दोस्तों? शाहजहां ने। जयसिंह को मिर्जा की उपाधि शाहजहां ने दी थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर तीस की ओर। सर्वप्रथम किस शासक ने आमेर के किले की सैन्य किलाबंदी की? तो दोस्तों बिशन सिंह ने। सर्वप्रथम जो आमेर का किला है उसकी सैन्य किलाबंदी की थी बिशन सिंह ने। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इकतीस नंबर की ओर। जयपुर नगर की नींव कब व किसके द्वारा रखी गई? तो दोस्तों जयपुर न, जो नगर है उसकी नींव पंडित जगन्नाथ के द्वारा रखी गई थी 18 नवंबर 1727 को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 32 की ओर। जिस राजपूत राजवंश ने स्वेच्छा से अकबर का लोहा मानने की अगुवाई की थी, कौन सा था दोस्तों वो? तो दोस्तों वो था कछावा वंश, राजपूत वंश था कछावा वंश, जिसने स्वेच्छा से अकबर का लोहा मानने की अगुवाई की थी। चलते हैं तैंतीस नंबर क्वेश्चन की ओर। अकबर ने राजपूतों के उदारता पूर्वक बर्ताव किया, राजपूतों के साथ उदारता पूर्वक बर्ताव किया था, क्यों की, क्यों किया था ये? बागी मुस्लिमों के विरुद्ध लड़ने के लिए राजपूतों को काम में लिया जा सकता था। ऑप्शन ए सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंतीस की ओर। निम्न में से सर्वप्रथम किस शासक ने मुगलों से संधि की थी? तो दोस्तों भारमल ने सर्वप्रथम मुगलों से संधि की थी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की ओर। 1835वीं शताब्दी, 18वीं शताब्दी के किस राजपूत राजा द्वारा विधवा पुनर्विवाह हेतु नियम बनाने का प्रयत्न किया गया? तो दोस्तों सवाई जय सिंह द्वारा 18वीं शताब्दी में विधवा पुनर्विवाह द्वारा, विधवा जो पुनर्विवाह होता है उसके लिए कानून या नियम बनाने का प्रयत्न किया गया था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36। आमेर के शासक मानसिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो दोस्तों आमेर के शासक मानसिंह है, उनका जन्म मोजमाबाद में हुआ था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस की ओर। राजा मानसिंह आमेर में मीनाकारी की कला को प्रारंभ करने के लिए पांच कारीगर किस स्थान से ले लाया था? राजा मानसिंह लेकर आया था, तो कहां से लेकर आया था? लाहौर से लेकर आया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अड़तीस। हुरडा सम्मेलन का उद्देश्य था। तो दोस्तों जो हुरडा सम्मेलन हुआ था उसके उद्देश्य था मराठों के बढ़ते हस्तक्षेप को रोकना। ऑप्शन से सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनचालीस की ओर। जय सिंह कल्पद्रुम के रचनाकार कौन थे? जय सिंह कल्पद्रुम है, उसके रचनाकार कौन है? पुंडरीक रत्नाकर। ऑप्शन बी सही रहेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस की ओर। ढूंढाड़ राज्य की स्थापना किस शासक द्वारा की गई थी? तो दोस्तों ढूंढाड़ राज्य की स्थापना दुल्ले राय के द्वारा की गई थी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकतालीस की ओर। अन्नपूर्णा देवी किस राजपुर राज परिवार की आराध्य देवी है? तो कच्छावा जो राजवंश है, जो राज परिवार है, उसकी आराध्य देवी अन्नपूर्णा देवी है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन बयालीस की ओर। बारह कोटड़ी के नाम से कौन सा राज्य प्रसिद्ध है? तो दोस्तों बारह कोटड़ी के नाम से कौन सा राज्य प्रसिद्ध है? तो दोस्तों वो है आमेर। आमेर राज्य है वो बारह कोटड़ी के नाम से प्रसिद्ध है दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तैंतालीस की ओर। किस शासक ने बनारस में संस्कृत विद्यालय का निर्माण करवाया था? तो दोस्तों बनारस के अंदर संस्कृत विद्यालय का निर्माण मिर्जा राजा जय सिंह ने करवाया था। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस की ओर। किस दुर्ग में एशिया की विशाल तोप जयबाण स्थित है? तो दोस्तों जयगढ़ दुर्ग में, जयगढ़ दुर्ग के अंदर एशिया की विशाल तोप जयबाण स्थित है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 45 की ओर। राग मंजरी, राग चंद्रोदय व नर्थन निर्गे निर्णय नामक ग्रंथों के रचना किसने की थी? पुंडरीक विट्ठल ने की थी दोस्तों इन ग्रंथों की रचना। चलते हैं और देखते हैं आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन। बटवाड़ा का युद्ध नवंबर 1761 ईस्वी में हुआ किनके मध्य? तो दोस्तों कोटा महाराजा शत्रुसाल व कछावा शासक सवाई माधो सिंह के मध्य नवंबर 1761 में बटवाड़ा का युद्ध हुआ था। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट 46 क्वेश्चन कच्छवाहा वंश को लेकर। तो दोस्तों ये क्वेश्चन आपको कैसे लगे? अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों शेयर करके अधिक से अधिक मित्रों के पास इस वीडियो को पहुंचाने का काम आपका है। आप सभी को वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी को जय हिंद, जय भारत।